हेलो नमस्कार दोस्तों। दोस्तों जय आर्ट क्लासेज में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज मैं आप लोग के लिए प्रैक्टिस सेट 15 से संबंधित ये चौथा वीडियो लेके आया हूँ, जिसमें मैं आपको क्वेश्चन नंबर 76 से लेके क्वेश्चन नंबर 100 तक बताऊंगा, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और कई बार एग्जामों में पूछे जा चुके हैं। तो आइए दोस्तों हम इस वीडियो को शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर 76, किस कलाकार को लखनऊ कला विद्यालय का सूर्य कहा जाता है? असित कुमार हलदार, सुधीर रंजन खास्तगीर, चमन सिंह, रणवीर सिंह बिष्ट। इसका जो राइट आंसर है वो है B Sudhir Ranjan Khastgir. Question number 77, मधुच्छिष्ट विधि किसका तकनीक है? मधु संचय, मूर्ति निर्माण, धातु ढलाई, चित्र निर्माण। इसका जो राइट आंसर है वो है बी मूर्ति निर्माण। क्वेश्चन नंबर 78, हल्के पीले रंगों का प्रयोग सिंधु सभ्यता के किस स्थान के पात्रों में किया गया है? हड़प्पा, चहुदड़ो, लोथल, पीलीबंगा। इसका जो राइट आंसर है वो है B Chanhudaro. Question number 79, राष्ट्रीय ललित कला अकादमी नई दिल्ली द्वारा वार्षिक कला प्रदर्शनी का आयोजन कब से प्रारंभ हुआ था? 1955 ईस्वी, उन्नीस सौ अड़सठ ईस्वी, उन्नीस सौ चौवन ईस्वी, उन्नीस सौ उनचास ईस्वी। इसका जो राइट आंसर है वो है ए 1955 ईस्वी। क्वेश्चन नंबर 80, नारायण श्रीधर बेंद्रे ने कला की शिक्षा किससे प्राप्त की? अवनीनाथ टैगोर, दत्तात्रेय दामोदर देवलालीकर, नंदलाल बोस, किसी से भी नहीं। इसका जो राइट आंसर है वो है बी दत्तात्रेय दामोदर देवलालीकर से। क्वेश्चन नंबर 81, बुल किसका प्रसिद्ध शिल्प है? N S Bendre, Shyamlal Dattaray, K K Hebbar, Raghav Kaneria. इसका जो राइट आंसर है वो है D Raghav Kaneria. Question number 82, figure and flower शीर्षक से चित्र किसने तैल माध्यम में बनाया? सोमनाथ होर, अमृता शेरगिल, गणेश पाइन, अर्पिता सिंह। इसका जो राइट आंसर है वो है D Arpita Singh. Question number 83, Meghdoot चित्र किसने वास पद्धति में चित्रित किया? रविन्द्रनाथ टैगोर, रामगोपाल विजयवर्गीय, डीपी राय चौधरी, मुकुल चंद्र डे। इसका जो राइट आंसर है वो है B Ramgopal Vijayvargiya. Question number 84, Sittanavasal स्थित है महाराष्ट्र में, तमिलनाडु में, मध्य प्रदेश में, उत्तर प्रदेश में। इसका जो राइट आंसर है वो है बी तमिलनाडु में। क्वेश्चन नंबर 85, पहाड़ी कलाकारों में कौन सा परिवार सबसे प्रसिद्ध रहा है? पंडित सेऊ, मंगत राम मोला, मोलाराम, देवीदास, इनमें से कोई नहीं। इसका जो राइट आंसर है वो है A Pandit Seu. Question number 86 निम्नलिखित में से किसे शैलकृत स्थापत्य का आश्चर्य माना जाता है? बृहदेश्वर मंदिर तंजौर, लिंगराज मंदिर भुवनेश्वर, कैलाश मंदिर एलोरा, कंदरिया महादेव मंदिर खजुराहो। इसका जो राइट आंसर है वो है सी, कैलाश मंदिर एलोरा। क्वेश्चन नंबर 87 फ्रांस की प्रसिद्ध पत्रिका शार्ली आब्दो किससे संबंधित है? चित्रकला, कार्टून, कहानी, सौंदर्य। इसका जो राइट आंसर है वो है बी, कार्टून से संबंधित। क्वेश्चन नंबर 88 एक लंबा गहरे रंग का एवं पत्रविहीन वृक्ष किस पहाड़ी शैली के चित्रों में मिलता है? कांगड़ा, गुलेर, गढ़वाल, बसोहली। इसका जो राइट आंसर है वो है C, Garhwal. Question number 89 one में सोती रूपमती की शोभा निहारते हुए बाज बहादुर के दृश्य विधान को किस अन्य चित्र में दर्शाया गया है? सोहनी महिवाल, शिव पार्वती, हीर रांझा, राम सीता। इसका जो राइट आंसर है वो है B, Shiv Parvati. Question number 90 Raag Ragini के चित्र भारत के किस क्षेत्र में मुख्यतः बने? राजस्थान, दक्षिण भारत, ब्रज, पूर्वी भारत। इसका जो राइट आंसर है वो है A, Rajasthan. Question number 91 RAM किसका संक्षिप्त रूप है? Rapid access memory, random access memory, rolling access memory, rapid accurate memory. इसका जो राइट आंसर है वो है B, random access memory. Question number 92 लावण्य का संबंध है रूप से, रेखा से, रंग से, उपरोक्त तीनों से। इसका जो राइट आंसर है वो है ए, रूप से। क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 93 रुक्मणी हरण का चित्रण इनमें से किस शैली में हुआ है? बीकानेर, किशनगढ़, बुंदेलखंड, मालवा। इसका जो राइट आंसर है वो है B, Kishangarh. Question number 94 निम्नलिखित में से कौन सा जोड़ा सुमिलित नहीं है? अंकोरवाट मंदिर कंबोडिया, शोर मंदिर महाबलीपुरम, बोरोबुदुर इंडोनेशिया, एलिफेंटा श्रीलंका। इसका जो राइट आंसर है वो है डी, एलिफेंटा श्रीलंका। एलिफेंटा जो है महाराष्ट्र के धारापुरी में है। क्वेश्चन नंबर 95 नई दिल्ली में स्थित संग्रहालय है प्रिंस ऑफ वेल्स म्यूज वेल्स संग्रहालय, सालारगंज संग्रहालय, भारतीय संग्रहालय, राष्ट्रीय संग्रहालय, नई दिल्ली। ये राष्ट्रीय संग्रहालय जो नई दिल्ली में, भारतीय संग्रहालय कोलकाता में है, सालारगंज संग्रहालय Hyderabad, Prince of Wales museum ये मुंबई में। तो यहाँ पे राइट आंसर हमारा डी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 96 उज्जैन का प्राचीन नाम क्या था? तक्षशिला, अवंतिका, इंद्रप्रस्थ, मगध। इसका जो राइट आंसर है वो है बी, अवंतिका।
Question number 97, Eiffel Tower के डिजाइनर थे sir Gustave Eiffel, George Stanley, Henry Miller, sir James Mackintosh. इसका जो राइट आंसर है वो है A sir Gustave Eiffel. Question number 98, कला समीक्षा से कौन जुड़ा है? K S Kulkarni, Rameshwar Broota, Ratan Parimoo, Himmat Shah. इसका जो राइट आंसर है वो है C Ratan Parimoo. Question number 99, प्रसिद्ध क्वेश्चन नंबर 99, दक्षिण भारत के मंदिरों के वृहद द्वारों को क्या कहते हैं? शिखर, गर्भगृह, गोपुरम, प्रकार प्रकार। इसका जो राइट आंसर है वो है सी गोपुरम। क्वेश्चन नंबर 100, महात्मा बुद्ध द्वारा दिए गए सारनाथ में प्रथम उपदेश को क्या कहते हैं? महाविनिष्क्रमण, धर्मचक्र प्रवर्तन, महापरिनिर्वाण, उपसंपदा। इसका जो राइट आंसर है वो है बी धर्मचक्र प्रवर्तन। तो दोस्तों इस तरह से हमने काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इस वीडियो में बताए हैं। तो दोस्तों यदि हमारा ये वीडियो आपको अच्छा लग रहा है तो हमारे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करें। हमारे यूट्यूब चैनल पर कमेंट करके बताएं कि आपको ये वीडियो कैसा लग रहा है। दोस्तों इसी प्रकार से Visual arts से संबंधित इंपॉर्टेंट वीडियो मैं आप लोग के लिए लाता रहूँगा। धन्यवाद दोस्तों।